हमारे सहयोगी टी राघवन भी इस वक्त जुड़े हुए हैं। राघवन, दो मेन प्लेयर्स एनडीए की अगर हम बात करें तो उसमें जेडीयू और टीडीपी, कौन कौन फोन अभी तक अटेंड कर चुका है, किस किस के पास कॉल आ चुका है?
जी देखिए मीनाक्षी, बहुत साफ ये पता चल गया है कि जो टीडीपी हैं, अलाइज हैं, उनको सिर्फ एक एमओएस और एक कैबिनेट ही मिलेगा। कैबिनेट मंत्री के तौर पर टीडीपी में तीन टाइम के एमपी, टीडीपी के वरिष्ठ नेता एरन नायडू के बेटे राम मोहन नायडू को फोन चला गया है और बधाई भी पार्टी की तरफ से दे दी गई है कि वो नए कैबिनेट मंत्री बन रहे हैं। गुंटूर के जो डॉक्टर पी चंद्रशेखर हैं, एमपी हैं, वहां से फर्स्ट टाइम एमपी हैं, उन्हें एमओएस बनाया जा रहा है। वो सबसे रिचेस्ट एमपी हैं कह सकते हैं इंडिया के। जब उन्होंने चुनाव लड़ा था तब उन्होंने 5,700 करोड़ की अपनी संपत्ति को घोषित किया था। तो ये दो ऐसे नेता हैं जिनका नाम कैबिनेट मंत्री के तौर पर और चंद्रशेखर का नाम एमओएस के तौर पर इनको फोन जा चुका है।
मैं वापस सर राघवन आपके पास आ रही हूँ।
और इस बात की कंफर्मेशन भी लगभग हो गई है कि इनके अलावा और
अभी अभी एक बड़ी खबर, जयंत चौधरी को भी मंत्री बनने के लिए फोन आ चुका है। जयंत चौधरी को भी मंत्री बनाया जाएगा। इस वक्त की बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से, बड़ा चेहरा जयंत चौधरी, उन्हें भी फोन आ चुका है। अब कौन सा मंत्रालय दिया जाएगा, लोगों की नजरें इस बात पर टिकी रहेंगी। लेकिन जिन जिन के पास अभी तक फोन गया है वो नाम आप लगातार IndiaTV पर फ्लैश होते हुए देख रहे हैं। जयंत चौधरी को भी मंत्री बनने के लिए कॉल आ चुका है। राघवन अपनी बात पूरी करें।
जी हम ये कह रहे थे कि राम मोहन नायडू का नाम हम लगातार इस बात की चर्चा भी कर रहे थे कि 100 परसेंट उनको कैबिनेट में बर्थ मिल सकती है, क्योंकि वो यंग अभी कह सकते हैं कि सबसे युवा कैबिनेट मंत्री होंगे। 24 साल की उम्र में उन्होंने पहली बार सांसद का चुनाव जीता था, 19 में भी जीते और 24 में भी शानदार जीत उन्होंने दर्ज की है। बड़े नेता और चंद्रबाबू नायडू के काफी करीबी रहे हैं एरन नायडू, श्रीकाकुलम के एमपी हैं, एमपी थे उस वक्त। तो ये माना जा रहा था कि राममोहन नायडू का नाम उसमें जरूर होगा और यही हुआ भी और उनका नाम कैबिनेट मंत्री के तौर पर आ गया। उनसे जब संपर्क करने की कोशिश की टीम से तो उन, उनसे ये कहा गया है कि वो स्वेरिंग इन के बाद ही मीडिया से बात करना पसंद करेंगे। डॉक्टर चंद्रशेखर की हमने आपको बात की, गुंटूर जो रीजन है वो काफी क्रूशल था। अगर हम विधानसभा चुनावों की बात कर लें तो भी टीडीपी के लिहाज से, और उस रीजन में एमपी का चुनाव जीतने के साथ साथ जितने भी एमएलएज हैं वहां पर वो भी जीत कर आए हैं और ऐसा बताया जा रहा है कि उसकी बड़ी वजह चंद्रशेखर रहे, इस वजह से उन्हें भी इस बार चांस दिया गया। और दूसरी बड़ी बात यह है कि जो एनआरआई कनेक्ट है, आप जानती हैं कि जितने भी तेलगाई तेलुगु पॉपुलेशन है वो सबसे ज्यादा बाहर विदेशों में रहते हैं और उनके साथ इनके जो संपर्क हैं डॉक्टर पी चंद्रशेखर के वो बहुत जबरदस्त हैं। इसीलिए इन्वेस्टमेंट के लिहाज से अगर देखा जाए, क्योंकि आंध्र को अभी बहुत ज्यादा आर्थिक मदद की जरूरत है, इसलिए चंद्रबाबू नायडू ने चंद्रशेखर को अपना उम्मीदवार बनाया ताकि लोगों को जो इन्वेस्टमेंट है उसको भी अट्रैक्ट किया जा सके। ये दो क्वालिफिकेशन हम कह सकते हैं इन दोनों नेताओं की दी, जिन्हें बाकी नेताओं को इन्होंने पीछे छोड़कर मंत्री मंडल में जगह पाई है। और ये बताया गया है हमें जहां पर हम मौजूद है 50 अशोका रोड, ये जगह है जहां से चंद्रबाबू नायडू लगातार ऑपरेट करते हैं दिल्ली में। ये बताया गया है यहां से हमें कि वो चूंकि व्यस्त हैं अपने कामों में वहां पर, इस वजह से वो सीधे शपथ ग्रहण समारोह में ही पहुंचेंगे। शाम में तकरीबन सात बजे वो दिल्ली पहुंच रहे हैं।